यदि इस सामान्य तापमान पर, रूम टेम्परेचर पर हम एक बीकर में 100 ml जल लेते हैं और उसमें सोडियम क्लोराइड की कुछ मात्रा घोलते हैं, वह मात्रा आसानी से घुल जाती है। हम उसमें और सोडियम क्लोराइड डालते हैं, वह भी घुल जाती है, लेकिन एक निश्चित सीमा के बाद उसमें और अधिक सोडियम क्लोराइड की मात्रा घुलनी बंद हो जाती है। और इस स्थिति में हम कहते हैं कि विलयन संतृप्त विलयन बन गया है। यानी कि यहाँ स्पष्ट होता है कि यदि एक निश्चित तापमान पर लें और विलायक का एक निश्चित आयतन लेते हैं तो उसमें किसी भी आयनिक ठोस की विलेयता निश्चित होती है। और इस तरह से हम विलेयता को परिभाषित कर सकते हैं। किसी निश्चित तापमान पर 100 ml विलायक में घुली हुई विलेय या सॉल्यूट की अधिकतम मात्रा उसकी विलेयता कहलाती है। और चूंकि जब उसमें किसी विलायक में किसी विलेय की अधिकतम मात्रा घुल चुकी होती है उसे हम संतृप्त विलयन कहते हैं। तो हम ये भी कह सकते हैं कि किसी निश्चित तापमान पर किसी निश्चित विलायक में किसी विलेय पदार्थ का संतृप्त विलयन बनाने के लिए हमें जितनी विलेय की मात्रा की आवश्यकता होती है उसे ही हम उस विलेय पदार्थ की उस विलायक में विलेयता कहते हैं। अब हम देखें कि प्रायः हम ऐसा सोचते हैं कि जितने भी आयनिक ठोस होते हैं या आयनिक सॉल्ट होते हैं वह जल में आसानी से घुल जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। ये घुलते तो हैं लेकिन इनकी विलेयता में अंतर होता है। उदाहरण के लिए यदि हम यहाँ पर सोडियम क्लोराइड लेते हैं, लिथियम फ्लोराइड लेते हैं, मैग्नीशियम क्लोराइड लेते हैं और बेरियम सल्फेट लेते हैं और उनकी निश्चित मात्रा को एक निश्चित मात्रा के जल में, निश्चित आयतन के जल में घोलने का प्रयास करते हैं। हम देखेंगे कि निश्चित तापमान पर सोडियम क्लोराइड और मैग्नीशियम क्लोराइड तो उसमें आसानी से घुल जाते हैं, लेकिन लिथियम फ्लोराइड और बेरियम सल्फेट वो उसमें नहीं घुलते हैं। इसका मतलब यह है कि सभी आयनिक ठोसों की जल में विलेयता एक समान नहीं होती है। वास्तव में किसी भी आयनिक ठोस की जल में विलेयता दो बातों पर निर्भर करती है। पहली, लवण की जालक ऊर्जा यानी कि उसकी लैटिस एनर्जी, और दूसरी होती है जब हम उसे विलायक में घोलते हैं यानी कि वो विलयन अवस्था में होता है, उस समय विलयन में उसके आयनों की विलायकन ऊर्जा या सॉल्वेशन एनर्जी कितनी होती है।
अब हम जानते हैं कि लैटिस एनर्जी, किसी भी सॉलिड या आयनिक ठोस की लैटिस एनर्जी क्या होती है। किसी भी आयनिक ठोस के एक मोल को उसके अवयवी आयनों में तोड़ने के लिए जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे हम उसकी लैटिस एनर्जी या जालक ऊर्जा कहते हैं। दूसरी ओर जो विलायकन ऊर्जा क्या होती है, जब हम किसी आयनिक ठोस को जल में विलय करते हैं तो जल के अणु उसे चारों ओर से घेर लेते हैं, उसके आयनों को चारों चारों ओर से घेर लेते हैं और इस स्थिति में यानी कि ठोस के जो लवण है, लवण के आयनों में तथा जल के अणुओं के बीच जो इंटरैक्शन होता है उसके फलस्वरूप ऊर्जा बाहर निकलती है, जिसे हम विलायकन ऊर्जा कहते हैं। और यह हमेशा नेगेटिव होती है, यानी कि विलायकन जब किसी भी ठोस को हम किसी जल में घोलते हैं और यहाँ पर जल योजन की क्रिया होती है तो जल योजन की जो ऊर्जा है हमेशा नेगेटिव होती है, इसमें ऊर्जा बाहर निकलती है और इस तरह से जिसे हम विलायकन ऊर्जा कहते हैं। तो यहाँ पर किसी भी विद्युत अपघट्य या किसी भी आयनिक ठोस के जल में घुलना या ना घुलना इस बात पर निर्भर करता है कि उसकी लैटिस एनर्जी और उसकी सॉल्वेशन एनर्जी का मान क्या है। जब किसी ठोस के लिए या आयनिक ठोस के लिए उसकी लैटिस एनर्जी का मान कम होता है उसकी सॉल्वेशन एनर्जी से, तभी वह ठोस उस जल में या फिर उस विलायक में घुल पाता है। यहाँ पर हम बता दें कि जो विलायकन ऊर्जा होती है या सॉल्वेशन एनर्जी होती है वह विलायक के नेचर पर भी निर्भर करती है। यानी कि ध्रुवीय विलायकों के लिए प्रायः यह देखा जाता है कि ध्रुवीय विलायकों के लिए जो सॉल्वेशन एनर्जी का मान है वो अधिक होता है और इसीलिए जो आयनिक ठोस होते हैं ध्रुवीय विलायकों जैसे कि जल में आसानी से घुल जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो ऊर्जा निकलती है, विलायकन ऊर्जा जो सॉल्वेशन एनर्जी निकलती है वह उनकी लैटिस एनर्जी की तुलना में अधिक होती है। दूसरी ओर जो अध्रुवीय विलायक होते हैं जैसे कि बेंजीन ले सकते हैं या फिर कैरोसिन ले सकते हैं या कार्बन टेट्राक्लोराइड लेते हैं, इनकी जो सॉल्वेशन एनर्जी होती है वो कम होती है और सॉल्वेशन एनर्जी कम होने की वजह से जब हम इसमें किसी विद्युत अपघट्य को या ठोस को, आयनिक ठोस को इसमें घोलते हैं तो इनकी जो सॉल्वेशन एनर्जी इतनी अधिक नहीं हो पाती है कि वह आयनिक आयनन एंथैल्पी से को पार कर पाए या अधिक हो पाए और इस यही वजह होती है कि ये जो आयनिक ठोस होते हैं अध्रुवीय विलायकों में नहीं घुलते हैं।
तो इस आधार पर क्यों यहाँ पर हम देख सकते हैं कि प्रत्येक लवण की एक निश्चित तापमान पर किसी विलायक में एक निश्चित विलेयता होती है। यदि हम जल की बात करें तो यहाँ पर भिन्न भिन्न प्रकार के लवण की निश्चित तापमान पर विलेयता भिन्न भिन्न होती है और इसी विलेयता के आधार पर हम लवण को तीन कैटेगरी में बांट सकते हैं। सबसे पहले वर्ग में हम उन लवण को रखते हैं जिनकी विलेयता 0.1 मोलर से अधिक होती है और ऐसे आयनिक ठोसों को हम विलेय कहते हैं। दूसरे कैटेगरी में हम उनको रखते हैं जिनकी विलेयता 0.1 मोलर से तो कम होती है, लेकिन 0.01 मोलर से अधिक होती है और ऐसे आयनिक ठोसों को हम कम विलेय ठोसों की कैटेगरी में रखते हैं। और तीसरे प्रकार के जो लवण होते हैं, आयनिक ठोस होते हैं, उनकी विलेयता 0.01 मोलर से भी कम होती है। ऐसे ठोसों को हम अविलेय या अल्प विलेय की कैटेगरी में रखते हैं। अब यहाँ पर हम देखते हैं एक उदाहरण कि जो अल्प विलेय ठोस होते हैं, इनकी विलेयता किस प्रकार से प्रभावित होती है। तो इसे हम देखते हैं। मान लीजिए यहाँ पर हमने उदाहरण लिया है एक अविलेय। आइए अब हम एक अल्प विलेय आयनिक ठोस, अल्प विलेय आयनिक लवण का उदाहरण लेते हैं और इसकी विलेयता के विषय में जानते हैं। यहाँ पर हमने उदाहरण लिया है बेरियम सल्फेट का, जो कि एक अल्प विलेय आयनिक लवण है। एक बेरियम सल्फेट का विलयन लेते हैं और उसे जल में विलेय करते हैं, तो कुछ मात्रा में बेरियम सल्फेट विलेय होता है और उसके पश्चात जो अविलेय बेरियम सल्फेट है वह उस बीकर की तली पर स्थिर हो जाता है। अब यहाँ पर हम देखें कि यहाँ जो बेरियम सल्फेट है वह आयनित होकर बेरियम टू प्लस आयन और S O four two minus ion में टूटता है। यहाँ पर चूंकि बेरियम सल्फेट एक धीमी गति से विलय हो रहा है और इसीलिए ये जो क्रिया होती है यह उत्क्रमणीय क्रिया होती है, यानी कि बेरियम सल्फेट टूटकर जिस गति से बेरियम टू प्लस आयन और सल्फेट टू माइनस आयन बनाते हैं, उस दूसरी ओर बेरियम टू प्लस आयन और सल्फेट टू माइनस आयन आपस में जुड़कर यहाँ पर बेरियम सल्फेट का निर्माण भी करते रहते हैं। यानी कि यहाँ पर बेरियम सल्फेट का विलयन और जो अविलेय बेरियम सल्फेट जो कि ठोस के रूप में बीकर की तली पर है, उनके बीच एक गतिक साम्यावस्था स्थापित हो जाती है। और इसलिए यहाँ पर यदि हम इस इक्वेशन के लिए साम्यावस्था स्थिरांक का मान देखें तो ये होगा K is equal to barium two plus आयनों की molar concentration into sulphate two minus आयनों की molar concentration divided by barium sulphate की कंसंट्रेशन। और यहाँ पर हम जानते हैं कि जो बेरियम सल्फेट है वह सॉलिड है, ठोस अवस्था में है और ठोस अवस्था की जो कंसंट्रेशन है वह स्थिर होती है, इसीलिए हम इसे स्थिरांक की तरफ ले आते हैं और इस तरह से हमारे हमारे पास जो एक नया क्वेश्चन मिलेगा वो हो जाता है कि बेरियम सल्फेट की concentration is equal to barium two plus आयनों की concentration into sulphate two minus आयनों की कंसंट्रेशन। इस तरह से यहाँ पर जो आ, हमें एक नए साम्यावस्था स्थिरांक प्राप्त होगा, इसे हम लिखेंगे के एस पी और K S P is equal to होगा बेरियम टू प्लस आयन की concentration into sulphur two minus आयनों की कंसंट्रेशन। तो यहाँ पर ये जो के एस पी हमें प्राप्त हुआ है इसे कहा जाता है विलेयता गुणनफल स्थिरांक या विलेयता गुणनफल। इसे हम इस प्रकार से परिभाषित कर सकते हैं। स्थिर तापमान पर किसी विद्युत अपघट्य के संतृप्त विलयन में उसके आयनों के सक्रिय द्रव्यमानों या मोलर सांद्रण के गुणनफल को हम उस का विलेयता गुणनफल, उस विद्युत अपघट्य का विलेयता गुणनफल कहते हैं। यहाँ पर हम देखें कि जो बेरियम सल्फेट है उसके लिए विलेयता गुणनफल का जो प्रायोगिक मान होता है 298 केल्विन पर, 298 केल्विन पर इसका मान होता है 1.1 point one into ten to the power minus ten, जो कि काफ़ी कम है, जो दर्शाता है कि 298 केल्विन पर इसकी जल में विलेयता काफ़ी कम होती है। आइए अब जानते हैं कि किसी भी आयनिक ठोस के लिए उसकी विलेयता और विलेयता गुणनफल में क्या संबंध होता है। यहाँ पर हम एक उदाहरण ले रहे हैं। मान लीजिए हमारे पास एक लवण है ए बी, जो कि आयनित होकर ए प्लस और बी माइनस आयन देता है। और हम जानते हैं कि चूंकि यहाँ यदि हम इसके लिए विलेयता गुणनफल लें तो इसके लिए K S P is equal to हो जाएगा ए की कंसंट्रेशन इनटू बी माइनस की कंसंट्रेशन। या यहाँ पर यदि हम जो मोलर कंसंट्रेशन है उसकी जगह पर, क्योंकि मोलर जो सांद्रता है वह उसके मोलर विलेयता के बराबर होती है, इसलिए यहाँ पर हम मोलर सांद्रता की जगह पर विलेयता को रख सकते हैं। इसलिए K S P is equal to हो जाएगा ए की सॉल्युबिलिटी विलेयता इनटू बी की विलेयता के।
और इस तरह से K S P is equal to हमें प्राप्त हो जाएगा एस स्क्वायर, और या हम ये भी रह सकते हैं कि एस इज इक्वल टू हो जाएगा under root of K S P. तो इस तरह से हम किसी लवण के लिए उसकी विलेयता और विलेयता गुणनफल में संबंध दर्शा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हमने जो लवण लिया है उसमें से केवल एक धनावेश और एक ऋणावेश वाले एक एक आयन ही वियोजित हो रहे हैं, लेकिन जरूरी नहीं है कि हर लवण में एक ही धनायन और एक ही ऋणायन हो तथा उन पर आवेश की मात्रा भी समान हो। अलग-अलग प्रकार के लवण में उनके वियोजन के फलस्वरूप हमें भिन्न-भिन्न आवेशों वाले तथा दो या दो से अधिक संख्या वाले धन आयन और ऋण आयन प्राप्त हो सकते हैं। तो उसी के आधार पर उनकी विलेयता और जो विलेयता गुणनफल है उनके बीच संबंध का इक्वेशन भी हमें भिन्न-भिन्न प्रकार से प्राप्त होगा। उदाहरण के लिए हम एक ए एक्स टू प्रकार के लवण का उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर हम उदाहरण ले रहे हैं लेड क्लोराइड का, P B C L two. P B C L two को जब हम विलेय करेंगे तो यह इस प्रकार से आयनों में वियोजित होगा। इससे लेड P B positive ion का एक आयन मिलेगा, लेकिन यहाँ पर चूंकि सी एल टू है इसलिए सी एल माइनस के दो आयन हमें प्राप्त होंगे। अब हम जानते हैं कि यहाँ पर यदि हम के एस पी यहाँ पर इसकी जो सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट लिखें तो सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट बराबर होगी लेड पॉजिटिव आयनों की कंसंट्रेशन इनटू सी एल माइनस आयनों की कंसंट्रेशन की घात दो। अब यहाँ पर चूंकि K S P is equal to जब हम लिखेंगे तो इनकी सॉल्युबिलिटी जब हम लिखेंगे तो यहाँ पर जो लेड है उसके तो एक ही आयन है तो इसलिए उसकी सॉल्युबिलिटी एस होगी, लेकिन चूंकि यहाँ पर क्लोराइड है उसके दो आयन हमें मिल रहे हैं तो यहाँ पर सॉल्युबिलिटी का गुणा हो जाएगा दो से। तो इस तरह से हमें जो इक्वेशन मिलेगा वो हो जाएगा K S P into S into two S की होल पावर टू। और इस तरह से यहाँ पर के एस पी का जो फाइनल मान होगा वो हमें प्राप्त होगा फोर एस का क्यूब। तो इस तरह से हम देखें कि जिस जिस प्रकार का लवण होगा उसके आधार पर हमें उसके सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट और सॉल्युबिलिटी में संबंध प्राप्त होगा। इसी तरह से एक और उदाहरण हम लेते हैं, यह है कैल्शियम फॉस्फेट का। Calcium phosphate C A three P O four whole twice, जब इसका वियोजन होगा तो हमें तीन मोल कैल्शियम टू प्लस आयनों के मिलेंगे और साथ ही साथ यहाँ पर हमें दो मोल फॉस्फेट थ्री नेगेटिव आयनों के मिलेंगे। अब यहाँ पर हम जानते हैं कि इसके लिए जब हम सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट लिखेंगे तो यह होगा three C A two plus के आयनों की कंसंट्रेशन इनटू यहाँ पर हम लिखेंगे two P O four three minus आयनों की कंसंट्रेशन। अब यहाँ पर जब हम इसकी सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट लिखेंगे, पुनः इसे आगे लिखने पर यहाँ पर K S P is equal to हो जाएगा थ्री एस की whole cube into two S की होल स्क्वायर। और इस तरह से यहाँ पर जब हम गुणा करेंगे तो हमें प्राप्त होगा 27s का क्यूब इंटू फोर एस का स्क्वायर। और इस तरह से जब हम 27 और 4 इनका गुणा करेंगे तो हमें वैल्यू मिलेगी, वो होगी वन जीरो एट इंटू एस की पावर फाइव। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि अलग-अलग जो विद्युत अपघट या अलग-अलग आयनिक ठोस होंगे उनके लिए उनमें उपस्थित आवे, आवेशों तथा उसमें उपस्थित आयनों की संख्या के आधार पर उनकी विलेयता गुणनफल और विलेयता में संबंध का इक्वेशन हमें प्राप्त होगा। आइए अब हम एक और ऐसे कारक के विषय में जानते हैं जो कि आयनिक लवणों की विलेयता को प्रभावित करता है, और वह कारक है कॉमन आयन इफेक्ट या सम आयन प्रभाव। हम जानते हैं कि जब किसी लवण को जल में विलय किया जाएगा, मान लीजिए यहाँ पर ए बी एक लवण है जिसे हम विलय करते हैं, तो यह ए पॉजिटिव आयन और बी नेगेटिव आयनों में टूट जाता है और यहाँ पर इनके बीच एक IQUILIBRIUM आ जाता है। और हम जानते हैं कि IQUILIBRIUM पर यहाँ पर इसके के एस पी और क्यू का मान एक दूसरे के बराबर हो जाता है। शुरू में यहाँ पर जैसे जैसे ए बी आयनों में टूटता चला जाएगा, उससे यहाँ पर जो Q का मान बढ़ता चला जाएगा और एक स्थिति ऐसी आएगी जब साम्यावस्था स्थापित हो जाएगी, उस स्थिति में यहाँ पर के एस पी और Q के मान एक दूसरे के बराबर हो जाएंगे। और इस स्थिति में यदि हम इस विलयन में दोनों जो उसके आयन हैं उसमें से कोई एक आयन जो कि समान आयन होगा उसमें यदि ऐड कर दें तो हम जानते हैं कि जो ला शातेलिए के नियम के अनुसार ये जो अभिक्रिया है इसकी साम्यावस्था प्रभावित हो जाएगी और अभिक्रिया बैकवर्ड दिशा में चलने लगेगी, यानी कि वो अधिक मात्रा में पुनः जो हमारा अभिकारक है यानी कि ए बी को बनाने लगेंगे। इसे हम एक उदाहरण के द्वारा समझ सकते हैं। मान लीजिए हमारे पास है एक अमोनियम हाइड्रोक्साइड का विलयन। हम जानते हैं कि जो अमोनियम हाइड्रोक्साइड है यह वियोजित होकर अमोनियम पॉजिटिव आयन और हाइड्रोक्सिल नेगेटिव आयन देता है।
ये धीरे-धीरे वियोजित होता है और इसीलिए एक निश्चित समय के पश्चात इसमें साम्यावस्था स्थापित हो जाती है। अब मान लीजिए इस विलयन में हम एक अमोनियम क्लोराइड डाल देते हैं, जिसमें कि एक आयन वैसा ही है जैसा कि अमोनियम हाइड्रोक्साइड में है, यानी कि एक कॉमन आयन उपलब्ध है। जैसे ही हम इसमें अमोनियम क्लोराइड डालते हैं, क्योंकि अमोनियम क्लोराइड एक प्रबल विद्युत अपघट्य है और बहुत अधिक मात्रा में विलयन में अमोनियम, अ, आयनों को उपलब्ध कराता है। इस स्थिति में अब ये जो बहुत सारे अमोनियम आयन हैं, यह पुनः अमोनियम हाइड्रोक्साइड के विघटन से प्राप्त जो हाइड्रोक्सिल आयन थे उनसे संयोग कर लेंगे और पुनः ये अमोनियम हाइड्रोक्साइड का निर्माण करेंगे। यानी कि यहाँ पर जो, उम, अ, अ, आयनिक गुणनफल का मान होगा, यानी कि Q का मान अब इसके KSP के मान से अधिक हो जाएगा और इस स्थिति में यहाँ पर जो, उम, पदार्थ है वह अवक्षेपित हो जाएगा, यानी कि विलयन से वो अधिक मात्रा में बाहर निकल जाएगा। इस स्थिति को ही हम अवक्षेपण कहते हैं। इस, अ, कॉमन आयन प्रभाव का उपयोग बहुत अधिक रासायनिक, अ, क्रियाओं में होता है। जैसे कि उदाहरण के लिए इसका अनुप्रयोग हम कर सकते हैं अल्प विलेय विद्युत अपघट्य की विलेयता को ज्ञात करने में। हम जानते हैं कि जो, अ, अल्प विलेय विद्युत अपघट्य होते हैं उनकी, अ, अ, आयनिक प्रोडक्ट और विलेयता में एक संबंध होता है, के एस पी, अ, संबंधित होती है, अ, उसकी, अ, सॉल्युबिलिटी से या विलेयता से। तो यदि हमें के एस पी की वैल्यू पता है तो हम उसके आधार पर उसकी विलेयता की गणना कर सकते हैं। दूसरी है जो महत्वपूर्ण, अ, उपयोग, अ, होता है ये कॉमन आयन प्रभाव का। ये कॉमन आयन प्रभाव ये अवक्षेपण अभिक्रियाओं में बहुत अधिक उपयोगी होते हैं। जैसे कि मैंने पहले बताया कि मान लीजिए कोई विद्युत अपघट्य है जो एक, अ, सामान्य रूप से आयनित होता है और ज-, एक साम्यावस्था स्थिति में इसमें उसके आयनिक प्रोडक्ट और, अ, इसके, अ, सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट यानी कि के एस पी और क्यू एक दूसरे के इक्वल आ जाते हैं। लेकिन इस स्थिति में, अ, ये अभी जो विलयन है वह साम्यावस्था में रहता है, विलयन अवस्था में ही रहता है। लेकिन यदि हम इसमें कोई कॉमन आयन मिला दें जिससे कि Q का मान अधिक हो जाए, इस स्थिति में यहाँ पर जब Q का मान अधिक हो जाएगा तो अभिक्रिया बैकवर्ड दिशा में जाएगी, यानी कि जो हमारा मुख्य अभिकारक है उसकी मात्रा और अधिक बनने लगेगी और वह अधिक बनने की वजह से अब वह विलयन से बाहर आ जाएगा, यानी कि अवक्षेपित हो जाएगा। दूसरी स्थिति में यदि Q का मान जब तक कम रहेगा के एस पी के मान से, यानी कि उसके आयनिक गुणनफल का मान उसके विलेयता गुणनफल से यदि कम रहता है तो वह विलयन अवस्था में ही रहेगा।
और तीसरी स्थिति में या हम ऐसे कह सकते हैं कि विलयन अभी असंतृप्त अवस्था में ही होगा। और जब Q का मान यानी कि आयनिक गुणनफल का मान विलेयता गुणनफल के एस पी के मान के बराबर हो जाता है तो हम कहेंगे कि विलयन संतृप्त विलयन अवस्था में होता है। इस तरह से यदि हम, हमें किसी विलयन में से किसी भी पदार्थ को अवक्षेपित करना होता है तो उस स्थिति में हम उससे संबंधित कॉमन आयन का उपयोग करके उसके Q के वैल्यू को बढ़ा सकते हैं। जब Q की वैल्यू अधिक हो जाएगी, वैसे ही जो पदार्थ है वह अवक्षेपित होकर विलयन से बाहर आ जाएगा। उदाहरण के लिए इसका उपयोग हम करते हैं नमक के शोधन में। जो भी अशुद्ध नमक, हमें जो समुद्र से जो नमक प्राप्त होता है उसमें बहुत सारी अशुद्धियाँ होती हैं। इसके शुद्धिकरण करने के लिए नमक का विलयन बना लिया जाता है। सोडियम क्लोराइड का हम संतृप्त विलयन बना लेते हैं और उसके पश्चात उसमें हाइड्रोक्लोरिक की जो गैस है HCl gas को प्रवाहित करते हैं। हम जानते हैं कि जैसे ही सोडियम क्लोराइड में HCl जाती है और HCl चूंकि एक प्रबल विद्युत अपघट्य है, इसलिए उसके द्वारा बहुत अधिक मात्रा में कॉमन आयन क्लोराइड प्रोवाइड किया जाता है। जैसे ही Cl के Cl minus का मान बढ़ता है, वैसे ही जो सोडियम क्लोराइड के Ksp की तुलना में उसके आयनिक प्रोडक्ट का मान बढ़ जाता है, यानी कि Q की वैल्यू बढ़ जाती है और जो सोडियम है क्लोराइड है वह शुद्ध लवण के रूप में अवक्षेपित हो जाता है। तो इस तरह से शुद्ध अवस्था में सोडियम क्लोराइड को प्राप्त करने के लिए कॉमन आयन इफेक्ट का उपयोग किया जाता है। इसी तरह से साबुन के लवणीकरण में भी हम इसका उपयोग करते हैं। जब हम जानते हैं कि जो जब साबुन बनाया जाता है तो साबुन तेल और वसा के द्वारा इसको बनाते हैं और जो तेल होते हैं वो वसी अम्लों के लवण होते हैं। तो जैसे ही जो तेल जिसमें कि कार्बोक्सिलिक अम्ल उपस्थित होते हैं उसमें जब क्षार मिलाया जाता है तो वह क्षार की अधिक मात्रा जैसे ही हम उसमें मिलाते हैं तो वह साबुन यानी कि वसी अम्लों के सोडियम लवण के रूप में साबुन अवक्षेपित हो जाती है और इस तरह से साबुन का लवणीकरण किया जाता है।